हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टेस्ट सीरीज के सेकंड मैच के बारे में, जो कि होने वाला है बांग्लादेश और पाकिस्तान इन दोनों टीम्स के बीच में। दोस्तों ये मैच कल सुबह नौ बज के तीस मिनट पर स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Sher Bangla national stadium Dhaka. First match Pakistan जीता था, वो भी मैच हमारे लिए अच्छा रहा था, ये भी मैच अच्छा जा सकता है। बहुत अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर्स है जो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। लास्ट मैच में हमारे लिए आबिद अली ने काम किया था, इस मैच में भी कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों Telegram Channel से जुड़ना, जो भी Final Updates बनेंगे मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट जरूर करूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो वही एशिया में जो नॉर्मली में पिचेस देखने को मिली थी है वही आपको ढाका में पिच देखने को मिलेगी। और हम लोगों ने तो टी ट्वेंटी सीरीज में भी ढाका की पिचेस देखी थी जो स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा फेवर कर रही थी। यही कुछ आपको यहाँ पे टेस्ट क्रिकेट में भी, टेस्ट मैच में भी देखने को मिलने वाला है। पिछले तीन मैचेस यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे बांग्लादेश वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का मैच मैच हुआ था 2018 में। बांग्लादेश ने फर्स्ट इनिंग में 500 रन बना दिए थे और वेस्ट इंडीज़ फिर अगले दो इनिंग्स में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाई थी और फिर बांग्लादेश इस मैच को एक इनिंग से जीत गई थी। 27 विकेट स्पिनर्स को दी, 27 विकेट्स, ठीक है। फिर नेक्स्ट मैच हुआ जिम्बाब्वे वर्सेस बांग्लादेश, यहाँ पे भी अगर देखोगे तो बांग्लादेश ने डोमिनेट किया, 560 रन बना दिए थे सेकंड इनिंग में। जिम्बाब्वे दोनों इनिंग्स में 560 प्लस नहीं बना पाई और यहाँ पे भी मैक्सिमम विकेट स्पिनर्स नहीं निकाली थी। फिर अगर देखोगे तो जो लेटेस्ट मैच था इस वेन्यू का 2021 में ही हुआ था, बहुत ही बढ़िया वो टेस्ट सीरीज रही थी। वेस्ट इंडीज़ ने पहले बैटिंग में 409 बना दिए थे, फिर बांग्लादेश 296 ऑल आउट, फिर वेस्ट इंडीज़ 117 ऑल आउट, फिर बांग्लादेश ने 213 बनाए थे, ऑल आउट हो गई थी बांग्लादेश और ये मैच वेस्ट इंडीज़ जीता था। इस मैच में भी स्पिनर्स ने मैक्सिमम विकेट्स निकाली थी, 12 विकेट पेसर्स को भी मिल गई थी। तीन मैचेस में 22 विकेट पेसर्स को मिली है, स्पिनर्स को 73 विकेट्स मिले। तो स्पिनर्स ने डोमिनेट किया है, यहाँ पे रन बनाए जा सकते हैं, ऐसा नहीं रन बनाए नहीं जा सकते, जो स्पिन को अच्छा खेलेगा यहाँ पे रन बनते हैं। जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेगी। पाकिस्तान के पेसर्स विकेट निकाल सकते हैं बिकॉज उनके पास वो रिवर्स स्विंग की क्वालिटी है और उनको एशियन कंडीशन में बॉलिंग करने का बहुत एक्सपीरियंस है। तो शाहीन और हसन अली को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। दोस्तों बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पिछले मैच में उन्होंने 12 प्लेयर्स का स्क्वाड एक दिन पहले ही अनाउंस कर दिया था, जिसमें से 11 प्लेयर्स खेले थे और ट्वेल्थ प्लेयर थे इमाम उल हक, ठीक है, जो ओपनर है। अभी अब तक कोई भी अपडेट नहीं आया है स्क्वाड के रिलेटेड, तो अगर इसके बाद अपडेट आता है तो मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट कर दूंगा, बट मोस्ट लाइकली यही प्लेइंग 11 खेलनी चाहिए। आई डोंट थिंक ये लोग कुछ भी चेंज करेंगे, अगर कुछ चेंज होता है I will update on Telegram channel, so don't worry. और ये पूरा टोटल twenty, twenty players, twenty two players का इनका स्क्वाड है जो बांग्लादेश गया है, अ, सीरीज खेलने के लिए। अब बात करते हुआ क्या पिछले मैच में अब्दुल्ला शफीक, दोनों इनिंग्स में उन्होंने अच्छी बैटिंग करी, 52 प्लस 73 अच्छे लगे, सॉलिड लगे। आबिद अली ने अच्छी बैटिंग करी, 133 प्लस 91, ये हमारे लिए ट्रम्प प्लेयर रहे थे और बहुत रन बना के दिए थे। इवन हम लोगों ने एक्सचेंज 22 पे भी इनको बाई किया था और डबल का प्रॉफिट दिया था, तो एक अच्छे प्लेयर है, इनका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। अजहर अली फर्स्ट इनिंग में जीरो पे आउट हुए थे, बट सेकंड इनिंग में 24 नॉट आउट रहे। इस टीम के सबसे एक्सपीरियंस टेस्ट प्लेयर यही है। बाबर आजम फर्स्ट इनिंग में 10 रन और सेकंड इनिंग में 13 रन नॉट आउट रहे थे। फवाद आलम की बात करें ये आपके ट्रंप प्लेयर बन सकते हैं इस मैच में, इनको इग्नोर मत करना। फर्स्ट इनिंग में आठ रन बनाए थे, सेकंड इनिंग में इनको बैटिंग नहीं मिली, इनका सिलेक्शन बहुत नीचे गया है। पिछले मैच में बहुत सारे लोग लेके आए थे बट इस मैच में बहुत कम लोग लाएंगे, ये आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, ठीक है। Rizwan, same for Rizwan, Liton Das को मोस्टली पब्लिक लाएगी because Liton दास ने बहुत रन बनाए थे पिछले मैच में विकेट कीपर सेक्शन में, और रिजवान को पब्लिक थोड़ा इग्नोर करेगी because Rizwan ने सिर्फ पाँच रन बनाए थे, सेकंड इनिंग में तो बैटिंग ही नहीं मिली, तो ये भी एक गेम चेंजर बन सकते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। फ़हीम अशरफ ने अच्छा परफॉर्म किया था, thirty eight run plus two wicket और सेकंड इनिंग में जीरो विकेट, तो ये थोड़ा सा देख के चलना। Hasan Ali twelve run five wicket plus two wicket मतलब सेवन विकेट निकाली थे। साजिद खान ने भी चार विकेट्स निकाल ली थी दो इनिंग्स में मिलके। नोमान अली ये पिछले मैच में विकेट लेस गए थे, बहुत क्वालिटी स्पिनर है, बैटिंग अच्छी कर लेते हैं पर इनको कोई भी विकेट नहीं मिला था, इनका सिलेक्शन ना के बराबर रहेगा, इन पे भी फोकस करके चलोगे ग्रैंड लीग में। शाहीन शाह अफरीदी ने भी सात विकेट्स निकाली, दोनों पेसर्स ने अच्छी बॉलिंग करी थी। फर्स्ट इनिंग में हसन अली पाँच ले गए, सेकंड इनिंग में शाहीन शाह अफरीदी पाँच ले गए, तो ये दोनों पेसर्स आपको फिर से विकेट निकालते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं बांग्लादेश की, तो कुछ प्लेयर्स इन्होंने ऐड किए हैं, लाइक मोहम्मद नईम को ऐड किया गया है, शकीब अल हसन और तस्किन अहमद ये दोनों फिट है, फर्स्ट मैच के लिए फिट नहीं थे, सेकंड मैच के लिए फिट है, दोनों आपको ये खेलते हुए दिखेंगे। तस्किन अहमद मेरे हिसाब से मोस्ट लाइकली अबू जायद के जगह पे आपको खेलते हुए दिखेंगे। पिछले मैच में यासिर अली चौधरी खेले थे बट कंकशन के रूल के वजह से फिर ये आउट हो गए थे, उनके जगह पर नूरुल हसन ने सेकंड इनिंग में बैटिंग करी थी, बट मुझे लगता है कि यासिर अली के जगह पे ही आपको शकीब अल हसन इस मैच में खेलते हुए दिखने चाहिए और बैटिंग ऑर्डर कुछ इस कुछ हिसाब से आपको देखने को मिल सकती है। अब पिछले मैच में हुआ क्या, सैफ हसन दोनों इनिंग्स में फ्लॉप रहे, शदमान इस्लाम दोनों इनिंग्स में फ्लॉप रहे, नजमुल शांतो दोनों इनिंग्स में फ्लॉप रहे, मोमिनुल हक ये आपके लिए गेम चेंजर है बांग्लादेश की ओर से। कैप्टन है टीम के, कंसिस्टेंट प्लेयर है, रन बनाते हैं जरूर, पिछले मैच में बिल्कुल रन नहीं बने, बट यही बात होती है ना, जब आपको ग्रैंड लीग विन करना है आपको ऐसे प्लेयर पे खेलना है जिसका सिलेक्शन एक तो कम कम होता है बट वो प्लेयर बहुत अच्छा होता है, तो ये प्लेयर बहुत अच्छे हैं टेस्ट क्रिकेट के लिए, बट इनका सिलेक्शन बहुत कम है, इनको जरूर ट्राई करना। मुशफिकुर रहीम ने अच्छी बैटिंग करी थी, फर्स्ट इनिंग में 91 बनाए थे। लिटन दास दोनों इनिंग्स में अच्छी बैटिंग करी, one one four plus fifty nine run solid लगे as a wicket keeper batter. Yasir Ali Chowdhury ने सेकंड इनिंग में थर्टी सिक्स not out बनाए थे, फिर उनको कंकशन के रूल के वजह से वो आउट हो गए और फिर नूरुल हसन ने आगे बैटिंग करी थी उनके जगह पे, जहाँ पे नूरुल हसन ने 15 बनाए थे। नूरुल हसन इस मैच में नहीं खेलेंगे। मेहंदी हसन मिराज की बात करें, इनको दो इनिंग्स में दो विकेट मिली थी और करीबन 50 के आसपास इन्होंने रन बनाए थे दोनों इनिंग्स मिलके, तो ये अच्छे ऑलराउंडर, बैटिंग अच्छी कर लेते हैं और स्पिन बॉलिंग अच्छी करते हैं, बट जो अपोनेंट की टीम में पाकिस्तान उनमें राइट हैंडेड बैट्समैन ज़्यादा है, प्लस स्पिन को अच्छे खेलने वाले बैटर्स है, तो इनको बहुत विकेट्स नहीं मिली थी, बट ये स्टिल इंपॉर्टेंट है। तैजुल इस्मान इस्लाम ने आठ विकेट्स निकाली थी, फर्स्ट इनिंग में सात विकेट ले गए थे। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, इनका रोल फिर से इंपॉर्टेंट रहेगा। इबादत इबादत हुसैन ने दो विकेट निकाली थी फर्स्ट इनिंग में, अबू जायद को एक भी विकेट नहीं मिला तो अबू जायद इस मैच में मोस्ट लाइकली नहीं खेलेंगे।
दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट एक दिक्कत है क्रेडिट का इशू, बहुत ज़्यादा क्रेडिट के इश्यूज है और टेस्ट क्रिकेट में इतने क्रेडिट के इश्यूज होते नहीं है, बट इस मैच में क्रेडिट के इश्यूज है। लास्ट मैच के बाद ड्रीम इलेवन ने कुछ ज़्यादा ही क्रेडिट्स इंक्रीज कर दिए हैं, लाइक लिटन दास के क्रेडिट साढ़े नौ पे चले गए हैं। पब्लिक इनको लाएगी, 92% पब्लिक ने लेके रखा हुआ है बिकॉज पिछले मैच में बहुत रन बनाए थे। हम भी इनको लेके चलेंगे फिर से क्योंकि सॉलिड लगे, ऐसा नहीं कि तुक्कों में तुक्के में बैटिंग करी थी, सॉलिड लगे थे, विकेट कीपिंग अच्छी करते हैं। बट रिजवान आपके लिए रहेंगे गेम चेंजर। कुछ लोग देखो 50% पब्लिक ने रिजवान को भी लिया है, तो क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए पब्लिक रिजवान को ला सकती है, देख के चलना। और रिजवान रन बना सकती है, स्पिन को अच्छा खेल लेते हैं। नूरुल हसन ने पिछले मैच में बैटिंग सेकंड इनिंग में करी थी, 15 रन बनाए थे, ये नहीं खेलेंगे। सरफराज अहमद भी नहीं खेलेंगे, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में मुशफिकुर रहीम को 94% पब्लिक ने लिया है बिकॉज इन्होंने रन बनाए थे, 91 की पारी फर्स्ट इनिंग में खेली थी। बट यार ना मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है तो मुझे कहीं ना कहीं पे रिस्क लेना था। पब्लिक ने थोड़ा बाबर पे रिस्क लिया है, बट मैं बाबर को लूँगा बिकॉज इस क्वालिटी, ठीक है। मैं अभी के लिए क्या करूँ, मुशफिकुर को ड्रॉप करके आबिद अली को ले रहा हूँ। अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है तो हो सकता है मैं बाबर पे रिस्क लेकर मुशफिकुर रहीम ले लूँ, बट अभी के लिए हम लोग बाबर को ही लेंगे। फिर हम लोग अब्दुल्ला शफीक को भी लेंगे बिकॉज एक तो रन बनाए उसमें आपको आठ ही क्रेडिट्स में मिल जाते हैं, तो फिर आपका काम कम, आपका काम कर देते क्रेडिट सॉल्व करने के लिए। तो ये तीन बैटर्स में लेके चलूँगा पाकिस्तान की ओर से। उसके बाद आते हैं आपके सारे डिफरेंशियल प्लेयर्स। अजहर अली बहुत एक्सपीरियंस है, टिक जाएंगे तो लंबा खेलते हैं, ठीक है। सेकंड इनिंग में 24 नॉट आउट भी बनाए थे, देख के चलना। उससे बेटर फवाद आलम, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा, एशिया में बहुत रन बनाए, बहुत ज़्यादा रन बनाए एशिया में इन्होंने, बहुत हंड्रेड्स इनके नाम पे डोमेस्टिक सर्किट में, रिसेंट फॉर्म इंटरनेशनल लेवल पे भी इनका अच्छा है। पिछले मैच में रन नहीं बने थे, इसका मतलब ये नहीं कि इस मैच में रन नहीं बनाएंगे। ये आपके लिए बेस्ट गेम चेंजर रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, वन स्मॉल लीग में भी इनको रिस्क लेके लिया जा सकता है। यासिर अली चौधरी के थोड़े खेलने के चांसेस कम है because of concussion rule. Mominul Haque, मैंने ऑलरेडी आपको बताया, ये भी आपके लिए गेम चेंजर है फ्रॉम बांग्लादेश। बाकी है नजमुल हुसैन शांतो, सैफ हसन, शदमान इस्लाम, ये तीनों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। तीनों ने रन बनाए हैं, कुछ कुछ इनिंग्स में इन्होंने रन बनाए हैं पिछले कुछ समय में बांग्लादेश के लिए। ट्राइबल रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, बट स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं करूंगा। मोहम्मद नईम शेख को ऐड किया गया, बट मेरे हिसाब से ये नहीं खेलने वाले, इनमें से भी मेरे हिसाब से कोई नहीं खेलेगा, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में। सबसे पहले मेहंदी हसन मिराज इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देते हैं। यहाँ पे साजिद खान भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे बिकॉज जो टीम है बांग्लादेश की टॉप सिक्स में चार लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और ये ऑफ ब्रेक स्पिनर है, तो इसी वजह से इनका रोल ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इनको हम लोग लेके ही चलेंगे और बैटिंग भी कर लेते हैं। फ़हीम अशरफ ने पिछले मैच में दो विकेट निकाली थी, पब्लिक इनको लेके आएगी, याद रखना। शकीब अल हसन खेलने वाले हैं, ये पब्लिक को पता नहीं बिकॉज पिछले मैच में शकीब अल हसन खेले नहीं थे, इसी वजह से इनका सिलेक्शन सबसे कम है, तो मैं इनको ले लेता हूँ। इसी वजह से क्रेडिट के प्रॉब्लम आने वाले हैं बिकॉज पब्लिक ने क्या किया, शकीब को नहीं लिया, पब्लिक ने यहाँ पे मुशफिकुर को लिया हुआ है, तो पब्लिक को क्रेडिट के प्रॉब्लम नहीं आए। बट जैसे ही शकीब दिखेंगे पब्लिक शकीब को लाएगी, फिर क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए पब्लिक किसी को भी छोड़ सकती है, किसी को भी ले सकती है, ये चीज़ हो सकती है, देख के चलना। बट शकीब को तो ऑब्वियसली लेना है, वहाँ पे डाउट ही नहीं है। फ़हीम को अगर आप लेना चाहते हो ले सकते हो। मोहम्मद नवाज चांसेस कम है, बिलाल आसिफ के चांसेस कम है, गुलाम के भी चांसेस कम है। चलते बॉलिंग सेक्शन में, शाहीन Hasan Ali, Taijul Islam, all three are very important. मैं तीनों को लेके चलूँगा, तीनों ने पिछले मैच में अच्छा किया था, तीनों फिर से अच्छा कर सकते हैं। अब बचते आपके पास साढ़े आठ क्रेडिट्स। इबादत हुसैन खेलते भी तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, अबू जायद को भी रिकमेंड नहीं करूँगा। तस्किन अहमद अच्छा कर सकते हैं, इन्होंने रिसेंट टाइम में अच्छा किया, इनके पास पेस है, वन फोर्टी पे बॉलिंग करते हैं और ये रिवर्सिंग करवाते हैं तो ये परेशानी साबित कर सकते हैं बांग्लादेश सॉरी पाकिस्तान बैटर्स के लिए, देख के चलना। Noman Ali only three percent selection, देख के चलना। बस एक दिक्कत यह है कि जो बांग्लादेश है ना बहुत सारे लेफ्ट हैंडर्स है, तो वहाँ पे दिक्कतें आ सकती है। अदरवाइज ये बहुत अच्छे पिक रहते, स्टिल इनको लेना, because test cricket में ना ऐसा नहीं चलता, लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड नहीं चलता, कोई भी आके विकेट लेके चल सकता है। स्पिनर है, अगर स्पिनर्स के लिए हेल्प रहा, बाउंस मिला तो नोमान अली भी बहुत अच्छे पिक साबित हो सकते हैं, प्लस ये बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, देख के चलना। बाकी और मैं यहाँ से किसी और को रिकमेंड नहीं करूँगा। एक प्लेयर लेना हो आपको नोमान अली इलेवंथ प्लेयर, ठीक है, या तो ऑलराउंडर सेक्शन में फ़हीम अशरफ सेफ पिक रहेंगे, या तो फिर बैटिंग सेक्शन में कोई और ऑप्शन आपके पास है नहीं, यही दिक्कत आ रही है क्रेडिट की, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे नोमान अली को ही लेना पड़ रहा है और कुछ इस तरीके से मेरी टीम बनेगी। एक्चुअली मुझे यहाँ पे मुशफिकुर रहीम को लेना था as a eleventh player, but एक क्रेडिट कम पड़ रहा है, पूरा एक क्रेडिट कम पड़ रहा है, तो इसकी वजह से मुझे नोमान अली को इस टीम में रखना पड़ रहा है। कोई बहुत बुरी चॉइस नहीं है, बट अगर मुशफिकुर रहीम ने रन बना दिए ना तो फिर दिक्कतें आ सकती है। एक काम और भी किया जा सकता है, अगर लिटन दास को ड्रॉप करके आप लोग यहाँ पे नोमान अली को हम लोग ड्रॉप करते हैं, लिटन दास को ड्रॉप करके रिजवान को लेते हो, नाइन क्रेडिट्स फिर आपके पास आएंगे, फिर आप यहाँ पे मोमिनुल हक को ले सकते हो, ये रिस्क भी लिया जा सकता है। तो आप यहाँ आपने अपने मुशफिकुर भी ड्रॉप कर दिया, आपने लिटन भी ड्रॉप कर दिया, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क है, थोड़ा सा देख के चलना, कहीं ना कहीं आपको क्रेडिट्स मैनेज करने ही पड़ेंगे because Shakib return आ चुके हैं। तो अभी के लिए हम लोग पुरानी ही टीम रखते हैं, मोमिनुल हक को ड्रॉप करते हैं, रिजवान को ड्रॉप करके लिटन दास लेते हैं और यहाँ पे नोमान अली ले लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा देख के चलना, क्रेडिट्स की वजह से ये मैच कहीं ना कहीं उल्टा सीधा हो सकता है। पब्लिक सेफ प्लेयर्स के साथ आ गई और सेफ प्लेयर्स ने रन बना दिए तो फिर हमारे रिस्की प्लेयर्स की वजह से हमारे लग सकते हैं, तो थोड़ा सा देख के चलना, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो देखो अभी पब्लिक आबिद अली को कैप्टनसी करके आ रही है, ठीक है, because बहुत रन बनाए थे, उसके बाद पब्लिक मेहंदी हसन को वीसी कर सकती है। यहाँ पे शाहीन और हसन अली को मोस्टली पब्लिक वीसी करके आएगी, जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्मेंस दिया था पिछले मैच में, बट शकीब रिटर्न आ चुके हैं, तो आपको ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देते हैं, तो मैं शकीब को दे रहा हूँ मेरी कैप्टनसी डायरेक्टली, ठीक है। अब वीसी की बात करें तो Abid Ali, because already public ने कैप्टनसी दे के रखी तो आप लोग इनको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, या फिर इन दो पेसेस में से आप लोग किसी एक को दे सकती है, आपका कॉल रहेगा। मैं अभी के लिए फिर से आबिद अली को ही मेरी वाइस कैप्टनसी दे के चलूँगा, because पिछली मैच की बात नहीं है, इन्होंने डोमेस्टिक में भी कंसिस्टेंटली पिछले चार पाँच मैचेस में रन बनाए अक्टूबर नवंबर में, तो अच्छे फॉर्म से आ रही है, तो उसी वजह से मैं आबिद अली को मेरी वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ। ये मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है। इनके अलावा आपके पास मेहंदी हसन मिराज है, ये दोनों पेसर्स है, या फिर बाबर आजम, जिनको पिछले मैच में बहुत सारे लोगों ने कैप्टन किया था, इस मैच में बहुत कम लोग कर रहे हैं, आप इनको भी बिल्कुल कर सकते हो।
दोस्तों जो मैंने डिफरेंशियल प्लेयर्स बताए बिल्कुल फोकस करना, मोमिनुल हक, फवाद आलम और भी डिफरेंशियल प्लेयर्स है, ठीक है, जो आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, उन पे फोकस करके चलोगे। मैच ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पे क्रेडिट के इश्यूज आएंगे, जहाँ पे क्रेडिट्स के इश्यूज नहीं है सिंपली नोमान अली को ड्रॉप करके किसको लोगे, मुशफिकुर रहीम को ले लेना, बस यही करना जहाँ पे आपके पास क्रेडिट्स है, बाकी कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। कैप्टन वाइस कैप्टन की सजेशन मैं दे चुका हूँ। अब Telegram Channel से जुड़ना, because morning में जो भी चेंजेस होंगे पाकिस्तान के स्क्वाड में या फिर बांग्लादेश के स्क्वाड में, फाइनल अपडेट मैं आपको सुबह नौ बजे दूंगा और उसके बाद मैं आपको मेरी फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा। तो फाइनल टीम के लिए Telegram Channel से जुड़ना, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। टेस्ट क्रिकेट हमारे लिए अच्छा रहा है अब तक, तो वीडियो को लाइक करो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। Thank you so much guys for watching.